दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी वेबसाइट के बारे में जो आपके बहुत ही काम आने वाली है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा दोस्तों। मेरा नाम अनुपम, आप देख रहे हैं YouTube channel extra tech world. तो एक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पे आ जाएंगे, Smallpdf डॉट कॉम। तो ये कुछ इस तरीके का वेबसाइट खुलेगा, नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। इन्हीं को एक्सप्लेन करने वाला हूँ मैं, बताने वाला हूँ किस तरीके से आप इनको यूज करके काफ़ी सारी, काफ़ी सारा समय बचा सकते हैं, काफ़ी सारे काम यहाँ से बिल्कुल फ्री में जो है आप कर सकते हैं। तो यहाँ से शुरुआत से हम करते हैं। यहाँ पे देखिए COMPRESS PDF, ये क्या होता है? मान लीजिए आपने कोई भी फाइल जो है PDF में स्कैन करी और उसका साइल, साइज जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। जैसे कि आप मेल पे किसी को अगर PDF भेजते हैं तो 25 एमबी से कम का भेज सकते हैं, अधिक का भेजते हैं तो आपको ड्राइव पे अपलोड करके लिंक सेंड करना होता है। या फिर बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो कहती हैं कि हम इतने एमबी या इतने केबी का ही PDF लेंगे, और आपने PDF स्कैन किया और वो ज़्यादा एमबी का बन गया, तो आप इस ऑप्शन को यूज करेंगे। COMPRESS PDF पे आप क्लिक करेंगे तो मैं यहाँ पे आपको दिखा दूं किस तरीके से यूज होगा। क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरीके का वेबसाइट आपके सामने खुलेगा पेज। यहाँ पे चूज फाइल पे आप क्लिक करेंगे, देन अपना PDF सेलेक्ट कर देंगे, फिर कन्वर्ट कर देंगे। ओके, ऑटोमेटिक ये कन्वर्ट कर देगा, देन आप डाउनलोड कर सकते हैं। करीब 40 से 50% तक साइज को घटा देता है, यानी कि अगर आपका, अ, PDF एक एमबी का था तो वो ये 500 केबी का बना देगा। देन देख सकते हैं pdf converter. तो ये pdf converter क्या है, आपके पास कोई भी Word की फाइल हो, पीपीटी हो, PowerPoint फाइल हो, तो उन सभी को आप PDF में कन्वर्ट कर सकते हैं। देन आता है ppt to PDF. ठीक है, आपके पास कोई भी पीपीटी हो उसको आप PDF में कन्वर्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे pdf to ppt, आपके पास कोई भी PDF हो उसे आप पीपीटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको कोई भी पीपीटी बनानी हो तो आप हो सकता है उसे गूगल से ही डाउनलोड कर लें और आपके पास वो PDF फॉर्मेट में हो तो आप उसे पीपीटी फॉर्मेट में यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं। देन आता है JPEG, JPG या jpeg to PDF. तो आप कोई फाइल स्कैन करते हैं, वो फोटो के रूप में होती है JPG में, और उसे आप PDF बनाना चाहते हैं और नहीं जानते कैसे बनता है, तो डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आएँ, अपना फोटो या जो भी JPG फाइल है उसे यहाँ पे सेलेक्ट करें और वो PDF हो जाएगा, यानी कि इमेज टू PDF. फिर आता है pdf to jpg, कोई भी PDF है और उसे आप इमेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को यूज करेंगे। इस तरीके से आगे बढ़ते हैं तो Excel टू PDF, आपके पास कोई भी Excel फाइल हो उसे आप PDF फाइल में यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं। फिर pdf टू Excel, फिर edit pdf भी है। आप PDF में कोई भी डेट, कोई भी text, कुछ भी आ, चेंज करना चाहते हैं कुछ भी, तो यहाँ से edit pdf पे क्लिक कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है PDF रीडर पे, ठीक है, तो ये display, print and share PDF online, ये सब कुछ कर सकते हैं। नंबर पेजेस, यानी कि कई सारे पेजेस का आपके पास PDF है, आप उसमें पेज नंबर डालना चाहते हैं तो आपको यहाँ से डायरेक्ट डाल सकते हैं।
फिर डिलीट PDF पेजेस, हो सकता है आपके पास कोई PDF फाइल हो जिसमें चौदह पंद्रह पन्ने हो और आप चाहते हैं कि आप उसमें से कुछ पन्ने हटा दें, तो यहाँ से आप डिलीट उसमें से PDF पेज कर सकते हैं। फिर रोटेट PDF, हो सकता है कि आपके पास कोई PDF हो उसमें कोई भी फाइल लैंडस्केप में हो, आप उसे पोर्ट्रेट करना चाहते हैं, यानी उल्टा उसे आप सीधा करना चाहते हैं, तो यहाँ से रोटेट कर सकते हैं, या फिर सीधे से उल्टा, जैसा भी आप चाहें वैसा कर सकते हैं। फिर यहाँ पे Word टू PDF, आपके पास कोई Word फाइल है आप उसे PDF में कन्वर्ट कर सकते हैं, PDF को Word में कन्वर्ट कर सकते हैं। मर्ज PDF, कई सारे PDF को कंबाइन करके एक PDF बना सकते हैं। स्प्लिट PDF, PDF को कई सारे भागों में अलग-अलग बांट के PDF बना सकते हैं। फिर PDF पे ई साइन कर सकते हैं। PDF पे कोई पासवर्ड पड़ा हुआ है तो उसे आप अनलॉक कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। फिर यहाँ पे प्रोडक्ट, आप उस किसी भी PDF में जो है पासवर्ड भी डाल सकते हैं। तो इतनी सारी सर्विसेज बिल्कुल फ्री में आपको यहाँ पे मिल रही हैं, तो यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो यही कुछ जानकारी देनी थी आपको कि किस तरीके से कर सकते हैं। तो कुछ नहीं करना है आपको, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और काम नहीं भी है तो एक एक ऑप्शन को यूज कीजिए। इससे क्या होगा, जब भी आपको इमरजेंसी पड़ेगी या फिर कोई भी काम पड़ेगा तो आपको पहले से आता होगा, यानी कि स्किल्स डेवलप कीजिए, जानकारी पाइए, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं और इतने सारे काम बिल्कुल फ्री में सीख सकते हैं, कर सकते हैं, कन्वर्टिंग का जितना भी काम है वो। तो आप को ये वीडियो जो है वो पसंद आई होगी, होप करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर सकते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए जिससे कि न्यू वीडियोस नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। मिलते हैं हम किसी अगले वीडियो में। कोई भी सवाल सुझाव है तो मैं कमेंट कर दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।